कचा चुठा में आज बात उस खबर से शुरू करेंगे जिसने पुतिन को गाजा में जंग के लिए आखरकार मजबूर कर दिया अगर अगले 24 घंटे में इसरेली सेना ने गाजा पटी पर भीशन हमला किया तो फिर रूस बहुत बड़ी जंग शुरू कर सकता है इसमें कोई शक नहीं पहिशमेश्या की मीडिया के मताबिक वलादिमिर पुतिन ने नेतन याहू को दो टूक कह दिया कि अब रूस गाजा और सिरिया पर और हमले किसी भी कीमत पर बरदाश्ट नहीं करेगा बंद करो गाजा में गदर पुतिन की जंगी धम की काजा युद्ध में लगभग 15,000 मौते होने के पाद इस्राइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू भयान खोन खराबा करने पर उतारू है हालात ये हो गए हैं कि पिछले 12 गंटे के अंदर इस्राइली सेना ने उत्तरी गाजा में कई जगवों पर सीस पायर को दोड़ते हुए हमास के ठिकानों पर मिसाइलों और जोन से सीधा हमला किया है लेकिन इस बीच एक खबर रूस से निकल कर आई है जिसने पूरी दुनिया को संग करकर रख दिया है 71 साल के रूसी राश्च्टपती व्लादे मेर पुतिन ने साफ चेताबनी दी है कि अगर गाजा में घूनी गदर नहीं रुका तो फिर गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली सेना पर भयंकर हमले शुरू हो जाएंगा नेतन याहू को चेताबनी देते हुए पुतिन ने जो कहा है उसने अमेरिका समेथ तमाम पश्चमी देशों को गहरे संकट में डाल दिया है जराद देखी पुतिन ने ऐसा क्या कह दिया है कि अब गाजा युद्ध इसराइली सेना के लिए गले की हटी बनता जा रहा है गाजा से सीरिया तक रूस का बदला शुरू रूसी राश्पती व्लादमिर पुतिन ने प्रधार मंत्री बिन्यमिन नेतन याहू को सीधी चैताबनी देते हुए कहा है कि अगर गाजा युद्ध नहीं रोका तो फिर सीरिया भी इसराइल पर सीधे और बड़े हमले शुरू कर देगा पुतिन ने हमास और इसराइल के बीच संघर्ष विराम पर बोलते हुए साब कहा है कि इसराइल जिस तरह से सीध वायर की आड़ में गाजा से लेकर सीरिया तक हमले कर रहा है उसकी वज़ा से अब फिलिस्तीन इसराइली संघर्ष तीबर व्रिधी की ओर बढ़ चुका है पुतिन ने अपनी चेतावनी में ये खुलासा नहीं किया है कि क्या रूस की सेना सीधे तोर पर इसराइल के खिलाफ जंग में उतरे या फिर रूस एरान और लिबनान के जरिये इसराइल पर बड़ा हमला करवाएगा खबर ये भी है कि सीरिया में मौजूद रूसी सेने अटो पर इसराइल के खिलाफ युद की तैयारी पूरी कर ली गई है हम आपको बता दें कि पुतिन ने इसराइल से साफ कह दिया है कि अब गाजा में मासून फिलिस्तीनियों की मौत का तमाशा रूस नहीं देखेगा दावा किया जा रहा है कि मौसकों ने इरान, सीरिया और लिबनान को बड़ी जंग के लिए तैयार रहने को कह दिया है कर लो रहा है एक प्यादिया है मास बता रहा है कि अब बता रूस Christmas कि अब देफे लो थे लो रहा के अहा है को ये भी जान लीजिये कि जब से हमास और इसराइल के बीच सीज फायर हुआ है तब से उत्तरी गाजा दक्षणी गाजा और वेस्ट बेंक में ऐसा क्या हुआ है कि फिलिस्तीनियों और हमास के लड़ाकों को बचाने के लिए पुतिन को सीधे जंग के मैदान में उतरना पड़ा है मिडल इस्ट और रूसी मीडिया के दावों की मताबिक इसराइल ने पिछले 36 घंटे में हमास के एक बहुत बड़े कमांडर को सीज फायर के दोरान ही जबरदस्त हमले में मार डाला है अब सवाल उगता है कि जब सीज फायर है तो फिर इसराइल डंके की चोट पर हमास के टॉप कमांडर या कहें लीडर्शिप से जड़े नेताओं को क्यों मार रहा है डिफेंस एक्सपर्ट्स के मताबिक इसराइली सेना के ख़वे एजेंसी मौसाद और शिन बिद के पास हमास के सभी टॉप कमांडर्स की पूरी लिस्ट है जो हमास के हमलों को कंट्रूल करते हैं यही वज़ा है कि जैसे ही सीज फायर हुआ हमास के टॉप कमांडर आगे के हमलों को लेकर मूवमेंट करने लगे जिसकी भनक मुसाद और शिन बेत को लग गए और फिर इसराइल के आईडियफ ने ख़विया सूचना के आधार पर इने मार डाला यही नुकसान हमास पर बेहत भारी पड़ रहा है जिसके खिलाब अब पते ने इसराइल को धंकी दी है कि अगर सीज फायर के दौरान गाजा या फिर सीरिया पर हमले तेज किये तो फिर ये युद्ध पूरी तरह से बेकावू हो जाएगा और रूस चुप रहकर तमाशा बिल्कुल भी नहीं देखेगा अब आप ये भी जान लीजिए कि सीज फायर के दौरान हमास का कौन सा बड़ा टॉप कमांडर मारा गया है हमास के दो टॉप कमांडरز को इसराइली सैना ने इस तरह से मारा है कि यही नहीं पता चल पाया कि उन्हें सीज फायर के दौरान मारा गया है या फिर पहले मारा गया हमास ने खुल 26 नमंबर को पुश्टी की है कि हमास के उत्तरी ब्रिगेट के दो कमांडर मारे गए हमास के मताबक आईडियाफ ने उत्तरी ब्रिगेट के कमांडर अहमद अल गंड़ को हवाई हमले में मार डाला है इस से पहले I.D.F. ने हमास के कमांडर एहमद अलगंडौर को मारने की तीन बार पूशिश की थी इसके अलावा हमास के उत्तरी ब्रिगेड में रॉकेट डिवीजन के कमांडर आइमान सियाम को भी I.D.F. मार्च पी हमास के मिलिटरी विंग के मुताबिक हमास के कुल पांच सबसे टॉप अधिकारी मारे गए हैं दावों के मुताबिक ये सभी टॉप कमांडर युद्ध विराम शुरू होने से मारे गए हैं जबकि कुछ रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सीजफायर के दौरान है इसराइली सेना की स्पेशल पोर्ट ने हमास के पांच कमांडर्स की टागेट किलिंग की है सीजफायर तोड़ा तो तोड़ देंगे इसराइल हमास के सतर से ज्यादा कमांडर्स मारे जा चुके हैं जिन में से पंदरा बेहत माहर और दिगज कमांडर्स थे लेकिन जिस दरह से सीजफायर के आड़ में इसराइली सेना ने गाजा में गदर मचाया है उसे लेकर पुतिन बेहद एक्टिव है इरान के राश्ट्रपती रईसी से पुतिन की नजदीकियों ने इसराइल के खिलाब नई मुसीबत खड़ी कर दी है तो वहीं सीरिया की प्रमुक असद से पुतिन की पुरानी और गहरी दोस्ती ने इसराइल को गाजा से लेकर सीरिया तक मुसीबत में डाल दिया है सीरियाई रज्य समाचार एजेंसी के दावों के मुताबिक पिछले 18 घंटे में दक्षन पश्चम सीरिया में इसराइली हवाई हमलों में सीरिया के सेन्य ठिकानों को भारे नुक्सान हुआ दावों के बुदाबिक सीरिया में हुई इसराइली हमले में उसके 8 सेनिक बारे गए है जबकि 7 घायल हुए है सीरिया में इसराइल का हवाई हमला सीरिया के दक्षन पश्चमी शेहर दारा के पास सेन्य ठिकानों पर हुआ है जिसे लेकर पोतेन पुरी तरहा से बौखला गए है इसलिए उन्होंने इसराइल को सीधी धंकि दी कि अगर गाजा और सीरिया में इसराइली हमले इसी तरहा से दोबारा हुए तो जंग बहुत भयानक हो जाएगी अजय को जा पुआ है पौजे जखीम शमगीनीम इधर हमास के दोरा बंधकों के रिहाई के दोरां एक बड़ी हैरान करने वाली खबर सामने आ रही रूस को अपना सबसे वफादार दोस्त मानने वाले हमास ने रूसी बंधकों को लेकर ऐसा एलान कर दिया है जिसने पुतिन के कद को दुनिया भर में काफी उंचा कर दिया है हमास के वरिष्ट अधिकारी ने दावे के साथ एलान किया है कि हम रूस और राष्ट पति पुतिन का बहुत सम्मान करते हैं इसलिए गाजा में बंधक रूसी नागरिकों को हमास बिना शर्ट रिहा करने जा रहा है हमास के टॉप लीजर ने पुतिन को सम्मान देते हुए बयान दिया है कि रूसी बंधकों को रिहा करके हमास पुतिन को सच्चे दोस्त होने का सम्मान दे रहा है इधर कतर, मिसर और अमेरिका ने मिलकर इसराइल और हमास के बीच सीज़ फायर तो करा दिया लेकिन दिक्कत ये है कि नेतन याहू और इसराइल के कमांडरों ने साप कह दिया है कि सीज़ फायर ना तो इसराइल के बदले को रोप पाएगा और ना ही इसराइली हमलों को हम हमास का पूरी दुनिया से खात्मा कर देंगे इधर कुछ मिडल इस की मीडिया ने दावा करना शुरू कर दिया है कि गाजा पट्टी में 20,000 से ज्यादा लोग मारे गए हैं जिनकी संख्या 1967 में इसराइल अरब युद्ध में मारे गए लोगों से कहीं ज्यादा है दावा तो यहां तक किया गया है कि 120,000 से ज्यादा इमारतें गाजा में तबाह हुचकी है अब ऐसे हालात में दावे किये जा रहे हैं कि रूस गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली हमलों को काउंटर करने का मन बना चुका है क्योंकि युक्रेन की युद्ध में पुतिन ने अकेले दम पर नीटो और अमेरिका को ठका डाला है और युक्रेन पुतिन से जंग लगबग हार चुका है अब ऐसे हालात में पुतिन का होसला साथवे आसमान पर है इसलिए वो गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली सेना को मट्या मेट करने के तैयारी में जुट चुके हैं गाजा की आग अमारिका तक पहुँच गई है और अब अमारिका में 40 करोड बंदूक बड़ा खत्रा बन गई अमारिका में खरीब करीब हर नागरेक के पास बंदूक है अमारिका में अब गाजा को लेकर ऐसी बाते पहलाई जा रही है जिससे जो बाइडन को ये लगने लगा है कि कहीं हमास का अगला हमला अमारिका में न बन जाए खासा पट्टे के अंदर अब तक 4 करोड किलोग्राम भम बरसाए जा चुके पूरा घाजा पट्टी जल कर राख हो चुका है लेकिन इस आग ने अमेरिका के समाचिक दाने बाने को भी जला कर राख कर दिया है साथ अत्तूबत के बार यानि जब हमास ने इसरैल पर आतंक्तवाधी हमला किया उसके बाद से लगातार अमेरिका के अंदर ऐसी वारदाती हो रही है, जिसमें शिकार कभी यहूदी हो रही हैं, तो कभी प्रिस्थी。 अमेरिका के आबादी 32 करोड 64 लाख है लेकिन अमेरिका के अंदर आम लोगों के पास 40 करोड बंदूके हैं यानि अमेरिका में तक्रीबन हर नागरिक के पास कम से कम एक बंदूक अवश्य है और ऐसी स्थिती में अगर अमेरिका के अंदर सामाजिक सत्भाव बिगड रहा है तो जो वाइडन के लिए ये बहुत मुश्किल की घड़ी है ताजा खबर अमेरिका के वर्लिंग्टन से है जहाँ पर एक अमेरिकी नागरिक ने तीन फिलिस्तीनों को बोली वारती है इस घड़ना ने एक बर फिर अमेरिका में फिलिस्तीन बनाम घैर फिलिस्तीन तनाव को भड़का दिया है बर्लिंग्टन में एक अमेरिकी नागरिक ने ही शाम और अतानी, तैसीन, एहमर और किन्नान अब्दुलहमीद पर वर्मोट विश्वित त्याले के पास हमला किया है अमेरिका के राश्रपती जो बाइडन और उनके विदेश मंत्री एंटनी ब्लेंकन लगातार यहूदी पूझारियों, यहूदी नेताओं और मुस्लिम धर्मगुरों के संपर्क में है वो लगातार शांती स्थापित करने की कुशिश कर रहे हैं और बयान भी जारी कर चुके हैं, लेकिन इसका कोई असर देखने को नहीं मिल रहा है अमेरिका में किस तरफ फिलिस्तिनों को बोलियों की बहचार का सामना करना पड़ा है, आपको आगे बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले आपको अमेरिका के हालिया घटनाओं का पूरा विवरन देते हैं, जिससे ये साफ हो जाता है कि अमेरिका भी अव गाजा के आँग से बच नहीं पा रहा है। ये तस्वीरें अमेरिका की ही हैं, जहाँ पर एक 6 साल के फिलिस्तीनी बच्चे का नमाजे जनाजा पढ़ा जा रहा है। ये 6 साल का बच्चा एक अमेरिका के नागरिक के हां किरायर पर अपनी मा के साथ रह रहा था। लेकिन इस बच्चे को 71 साल के एक बज़ुर्ग ने चाकू से 26 वार करके माठा ला। इस बच्चे के परिवार जनोंने रोते हुए अमेरिका के सरकार से क्रातना की है कि जो युद्ध गासा के अंदर चल रहा है उसको अमेरिका में शिफ्ट ना किया जा। कुछू युद्ध टेस्टे पुष्चे को तूस्टे ने कर ने वह है जिव है कि टुझा थेए व्यूशाग बश्श थासे इस यू कि टू युद्चे को युद्दट विश्दाए युट टेस। what happened that day for a gentleman that he loved that kid to start with he used to bring him toys now I want to ask anybody here a 71 year old man sitting on top of a 6 year old kid step in her more than 26 times and he was looking in his eyes you tell me is that exaggeration you tell me what type of man he can do that this type of man this type of man America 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 Detroit America America चाकू मार कर बेरहमी से हध्या की है। इतना ही ने अमेरिका के न्यूयोक से भी विचलित करने वाली तज़्वीरे आई है। यहां एक विश्य विद्याले की लाइब्रेरी के अंदर यहूदी बच्चे चुपे हुए थे और बाहर फिलिस्थीन के समर्थक नारिबासी कर रहे थे। अमेरिका के वश्यंटन में फिलिस्थीन समर्थक प्रदर्शन के दोरा एक महिला को ऐसा पूस्टर लिए दिखाया किया जिसमें यहूदियों को पूरी तरह से समाप्ट करने जैसा संदेश दिया गया थे। अमेरिका के अंदर लगातार हो रहा कतलियाम और एक दूसरे के खून के प्यासे नजर आ रहे लोग ये बताने के लिए काफी है कि अमेरिका किस तरह तलवार की धार पर चल रहा है। बरलिंटन का केस अपने आप में बहुत चौकाने वाला है। जिस वक्त इन तीनों फिलिस्तीनों को गोली बारी गए ये तीनों अर्भी बोल रहे थे और इनमें से दो ने फिलिस्तीनी काफिया पहना हुआ था। फिलिस्तीनी काफिया एक ऐसा खपला होता है जो गले पर पहना जाता है और इसमें चिक होते हैं। जो डूटी ब्यक्त करने के लिए फिलिस्तीनी काफिया पहना था। ठीक एसा हैं। दो फिलिस्तीनीों ने भी पहना हुआ था। जिन पर गोली चली है। इसका मतलब साफ है कि गोली मारने वाले शक्स अमेरिका के नागरिक जे संझ जे इतन ने ये जांते हुए इने गोल We still do not know as much as we want to know But I would urge the public and you in the media To avoid making conclusions based on statements from people who know even less than we currently do We are working hard to find out this information And we are nowhere near the end of this investigation Jason J. Eaton को गरफतार कर लिया गया है और उन पर केस चलाय जा रहा है America की पॉलिस लगातार Jason J. Eaton के बैक्राउंड को तलाश रही है करीब 50 साल का Jason एक किसान है और मुक्षे तोर पर उसका प्देशा खेती बाड़ी है लेकिन वो सोच्छल मीडिया पर भी अक्टिव है और वो फिलस्तीन का समर्थन करने बाले America के निताओं के खिलाफ कई टिपणिया कर चुका है एहम बात ये भी है कि जहां पर Jason ने तीन फिलस्तीनियों को गोली मारी है वो जगह उसके अपार्टमेंट के पास ही है जहां ये तीनों फिलस्तीनी पढ़ते हैं वो जगह भी अपार्टमेंट के पास है क्या ये इलाका फैलिस्तीनियों के प्रदर्शन से प्रभावित रहा है इसकी भी जाच की जा रही है हमास के कमांडर याया सिन्वार ने इसरेल को फिर से डरा दिया है सिन्वार ने इसरेल की भाशा में ऐसी बात कह दी कि बिनियामिन नेतनियाहू बहुत टेंशन में है दरसल बंदकों की रहाई के बाद अब कहा जा रहा है कि हमास ने इसरेल के सिर्फ 60 बंधक ही नहीं छोड़े बल्कि इसरेल को 60 बार हरा भी दिया है सीज फायर टूट गया जब युद्ध विराम बढ़ाने पर हमास और इसरेल राजी हुए तो घाजा में तैनाथ इसरेली सेना के टैंक और तोपों ने बंबारी कर दी शेख रदवान इलाके में धमाके हुए और तहशत पैल गए कि युद्ध फिर शुरू हो चुका है इसरेल फिर टनो टन बंब घाजा पर गिराएगा फिर इमारतें ढहती जाएंगी और हजारों लाशों को मलबे से निकालने का काम फिर शुरू हो जाएगा जिसमें बच्चे होंगे, महिलाएं होंगी, बुजर्ग भी होंगे क्योंकि नेतन्याहू तो पहले ही कह चुके हैं कि जब तक हमास बाकी है, युद्ध बाकी है और घाजा की तबाही जारी रहेगी यानि सीज फायर की उम्र ज्यादा नहीं है और अब शेक रद्वान में हुए हमलों ने बता दिया कि सीज फायर तूट गया है युद्ध फिर शुरू होगा और हमास इस बार बिलकुल नहीं बचेगा लेकिन हमास को इसका डर नहीं, हमास के कमांडर को इसके फिक्र नहीं क्योंकि इसरेल की मीडिया में जो खबरें चाही है उसने याया सिन्वार का खौफ एक बार फिर पूरे इसरेल में फैला दिया है क्योंकि याया सिन्वार को लेकर जो खबर आई है, वो वाकई बहुत चौंकाने वाली है ये खबर सुरंग से आई है, जहां हमास पूरी तरह एक्टिब है ये खबर हमास के बंधकों ने बताई है, वो बंधक जिनको हमास ने रिहा किया है और ये खबर नेतन्याहू के लिए बहुत बड़ा सिर्दर्ट बन चुकी है हमास के कबजे से रिहा हुए एक बंधक ने बता है कि जब गाजा में वो एक सुरंग में कैद करके रखे गए थे तब एक दिन अचानक सुरंग का दर्वाजा खुला और उनके सामने एक व्यक्ति था जो याया सिन्वार बताया जा रहा है वो व्यक्ति इसरेल में बोली जाने वाली हेब्रो भाशा में बात करने लगा और उसने कहा कि तुम सब यहां हमास के कबजे में मैफूज हो तुम लोगों को डरने के कोई जरूरत नहीं तुमें कोई नुक्सान नहीं होने दिया जाएगा उसकी हेब्रो भाशा बोलने का लखा बलकुल एक इसरेली व्यक्ति की तरह था शुरू में उने लगा कि इसरेल का कोई शक्स उन से बात कर रहा है लगन पर ऐसा स्वा कि ये हमास का कमांदर याया सनुवार ही है तुमना हצाली अवड़त बमलू रुट्समा इस यासनुवार में प्खब बुंकिर शेलो वन नुतन लफगदे शेलो अटरॉरिस्तिम लामुट बश्ट बश्टच अचलेनो हम फगदीम अलखीम बरोश अकुछ मोविलीम कदीमा मवीम लेसिगीम वमनीगीम इता कुछोत याया सनुवार अब इसरेल के सिर पर चड़ गया है इसमें कोई शक नहीं कि घाजा की गलियों में जो युद्ध अब तक हुआ है उस पर याया सनुवार की चाप पड़ी हुई है हमास का एक-एक हमला याया सनुवार की सरपरस्ती में हो रहा है ये बात इसरेल की फौज बहुत अच्छी तरह जानती है नेथन याहू ने घाजा पहुँचकर पहले ही बता दिया है कि चाहे सीजफ फायर रहेगा या फिर नहीं इसका हमास को खत्म करने के उनके एज़ेंडे पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा वो पहले ही बता चुके हैं कि इसरेल पर हमला करने वालों को वो चुन-चुन कर मारेंगे हमास को जड़ से खत्म कर देंगे ुन-चुन-चुन-चुन-चुन-ट प् सरेंगे पूरी तरह खत्म कर दिया जाएगा इसकी 100 पॉसेंट वाली गारंटी नेतनियाहू बार बार दे रहे है घाजा में सीस फायर करके इसरेल को वक्त मिला उसकी सेना को वक्त मिला हमास को भी वक्त मिला दोनों तरफ अपनी ताकत को फिर से जोटाने का काम हुआ होगा ताकि युद्ध के अगले चरण को और खतरनात बनाया जाए लेकिन इन सबके बीट सबसे बड़ा चैलेंज याया सिन्वार बन चुका है याया सिन्वार जब तक जिन्दा है नेतन्याहु जीत का दावा नहीं कर सकते नेतन्याहू को जब से पता चला है कि याया सिन्वार सुरंगों में घूम रहा है और बंधकों से मुलाखात करके उनसे सीधे बात कर रहा है तब से नेतन्याहू के बेचैनी बढ़ गई है इसका मतलब साफ है कि याया सिन्वार जिन्दा है याया सिन्वार युद्ध को कंट्रोल कर रहा है याया सिन्वार बता रहा है कि इस्रेल का एक एक बंधक उसके रहमो करम पर जिन्दा है यही बात इस्रेल को बहुत परिशान कर रही है याया सिन्वार के ओर्डर पर हमास कुछ भी कर गुजरने को तयार है सिन्वार की बहुत ही खास स्ट्रेटजी है जिसके आगे अभी तक इसरेल नाकाम ही साबित हुआ है साथ अक्टूबर को हुए हमले के बाद हमास के खिलाफ जंग में इसरेल के दो मकसद थे पहला हमास के पास से करीब धाई सो बंदकों को आजाद कराना जिसके लिए इसरेल को सीजफ फायर करना पड़ा यानि उसका युद्ध और बंबारी काम नहीं आए वो फेल हो गया दूसरा मकसर इसरेल हमास को जड़ से खत्म करना चाहता है लेकिन अभी तक इसमें भी इसरेल फेल ही साबित हुआ है हमास वे इसरेल हमास के हमले का मास्टर माइंड है उसी ने साज़ श्रची उसी ने टार्गट चुना और अब वही घाजा से सब कुछ कंट्रोल कर रहा है घाजा की गलियों में जो युद्ध हुआ है या हू रहा है उसने इसरेल को भी बड़े जटके दिये हैं लेकिन नितन्याहू अपने फैसले पर कायम है बंदकों को छोड़ाने वाले सीज फायर के बाद वो हमास पर दस गुना तेज हमला करेगा फिर हमास के पास ना बचने का रास्ता होगा ना भागने का घाजा की गलियों में युद्ध के दोरान हमास ने भी बड़े बड़े दावे किये हैं हमास का दावा है कि उसने इसरेल के 180 टैंग और वक्तरबंद गाड़ियों को हमले में पोर दिया है गाज़ा से लगातार ऐसी तजवीरें आई हैं जिसमें इस्रेली टैंग पर घात लगाकर हमले किये गए इस्रेल ने खुद माना है कि अब तक ग्राउंड ओपरेशन में उसके 70 से जादा सैनिक मारे जा चुके हैं 200 से जादा सैनिक जख्मी हुए है लहाजा हमास के खिलाब जो ताकत इस्रेल को माना जाता है उसके मताबिक नतीजे तो इस्रेल को भी नहीं मिले है हलाकि नेतनियाहू के सामने अपनी चवी को बनाए रखना बड़ा चैलेंज बन चुका है और घाजा पहुँचकर उनकी पहली कोशिश इसी तरफ नज़र आती है सीजफायर हमेशा के लिए नहीं हुआ है और आगे के लड़ाई जैसी भी होगी उसे लेकर इस्रेल के ओपर बंधकों वाला प्रेशर पहले के मुकाबले काफी कम होगा क्योंकि बहुत से बंधक खास कर बच्चों और महिलाओं को हमास आजाद कर चुका है इसलिए इस्रेल का पूरा फोकस अब हमास को खत्म करने पर है